सभी भगवत प्रेमियों को राधे राधे, जय श्री राधे। भगवत प्रेमियों, मैं आपसे बात करने जा रहा हूं इस वीडियो में कि हम 25 दिसंबर को तुलसी पूजन करें या फिर हम क्रिसमस डे मनाएं। तो भगवत प्रेमियों, मैं ये बात करना चाह रहा हूँ, जो हिंदू धर्म के लोग हैं या सनातन धर्मी हैं, तो क्या हमारे सनातन धर्म में देवी देवताओं की कमी है? अरे हमारे सनातन धर्म में तो 33 करोड़ देवता हैं। अगर आपको भगवान कृष्ण अच्छे लगते हैं, नटखट हैं, तो उनकी पूजा करें। भगवान राम अच्छे लगते हैं, मर्यादा पुरुषोत्तम अच्छे लगते हैं, तो उनकी पूजा करें। अगर किसी को भगवान शंकर अच्छे लगते हैं तो उनकी पूजा करें। अगर किसी को हनुमान जी अच्छे लगते हैं तो उनकी पूजा करें। अगर माता पार्वती जी अच्छी लगती है, माँ दुर्गा जी अच्छी लगते हैं, उनकी पूजा करें। हमारे हिंदू धर्म में कोई देवी देवताओं की कमी नहीं है, फिर भी आप जो है का दूसरे के धर्म की तरफ भाग रहे हैं, ये बड़ा दुर्भाग्य का विषय है। इसका कारण है कि आप लोगों के संस्कार नहीं हैं। आपके संस्कार हैं तो आप बच्चों को संस्कार दे नहीं रहे हैं। अभाव है सत्संग का। आप भगवान को तो मानते हैं, लेकिन आपका सत्संग ठीक नहीं है। सत्संग कहते हैं जिन लोगों के साथ उठते बैठते हैं वो आपका ठीक नहीं है। यहाँ एक उदाहरण आता है कि ध्रुव जो भगत हुए, उन्होंने भगवान को प्राप्त कर लिया छोटी सी उम्र में, और छत्तीस हजार छत्तीस हजार वर्ष राज करने का उनको वरदान भी प्राप्त हुआ ब्रह्मा जी द्वारा। लेकिन एक बार क्या हुआ कि उनके जो मौसी के लड़के थे सुरुचि के, उनका नाम था उत्तम, और उत्तम शिकार करते करते एक दूसरे प्रदेश में, मतलब दूसरे राज्य में चले गए, और वहाँ जो है का एक बगीचा को उजाड़ने लगे फल खाने के बजाय, और बगीचा था कुबेर का। तो जो जो बगीचा के जो रखवाली रखवाले थे वो थे यक्ष, यक्ष नाम की जाति थी। तो उन्होंने मना किया, भाई ये हमारे महाराज का बगीचा है, कुबेर का बगीचा है, आप इसको ना उजाड़े। लेकिन उसको अहंकार था कि भाई मेरा जो भाई है वो इस पूरे राज्य का चक्रवर्ती राजा है, तो उसको बड़ा अहंकार था, उसने नहीं माना और पेड़ों को फल भी खाए, पेड़ों को तोड़ा भी और बगीचा को उजाड़ने लगा। देखो यक्ष भी महाराज कुबेर की सेवा करते थे, नौकरी करते थे, उनका भी धर्म था कि ऐसा ना होने दे। यक्षों ने पहले तो निवेदन किया, लेकिन जब उत्तम नहीं माना तो यक्षों ने उसको मारना शुरू किया और मारते आपस में लड़ाई होते होते यह हुआ कि उत्तम की मृत्यु हो गई।
कुछ दिन बाद जो है का माता जो सुरुचि हैं उनकी उत्तम की तो वो ढूँढने के लिए भी गई जंगल में। और जंगल में जैसे ही गई तो पहले कोई वाहन तो चलते नहीं थे कि भाई रेल चल रही है या हेलीकॉप्टर जहाज़ चल रहा है, बस चल रही है तो उससे जाए। लेकिन पहले ऐसे ही वो ढूंढते ढूंढते जंगल में निकल गई और कुदरती ऐसा हुआ कि उस जंगल में आग लग गई और जो माता सुरुचि थी मतलब कि जो ध्रुव की मौसी जी थी, जिनके कारण उनको भगवान की प्राप्ति के लिए जाना हुआ तो जो सुरुचि वो जंगल में गई और जंगल में आग लग गई और आग में वो जल के भस्म हो गई, जल गई। जब ये बात ध्रुव जी को मालूम हुआ कि भाई मेरा जो भाई है छोटा उत्तम और यक्षों द्वारा मारा गया तो ध्रुव जी बदले की भावना से यक्षों को मारने गए और यक्षों को मारने लगे, निरपराध यक्षों को मारने लगे। तो ब्रह्मा जी आए कि देखो ये वैष्णवों का काम नहीं है, आप यक्षों को नहीं मारो, ये अच्छा काम नहीं है, आप वैष्णव हैं, आप भगवान के भक्त हैं, आप ऐसा कार्य नहीं करो। तो ध्रुव जी मान गए। तो यहाँ भाव ये आता है, इसका सारांश ये है कि ध्रुव जी ने भगवान को तो प्राप्त किया, भगवान के दर्शन तो किए, लेकिन उसने सत्संग नहीं किया। सत्संग ना हो करने के कारण ही उसके अंदर हिंसा की भावना उत्पन्न हुई, प्रकट हुई। अगर उसने सत्संग किया होता तो वो बिल्कुल भी युद्ध नहीं करता, हिंसा की मन में बात नहीं आती। और यहाँ एक और भी उदाहरण है कि दुर्योधन ने भी कभी सत्संग नहीं किया। भगवान कृष्ण के दर्शन तो किए और कितनी बार दर्शन किए, शायद मुझे लगता है कि हज़ार दो हज़ार बार भी दर्शन किए होंगे, लेकिन उसने कभी सत्संग नहीं किया, इसीलिए उसके अंदर भी हिंसा की भावना थी। तो दर्शकों में निवेदन कर रहा हूं कि आप लोग भगवान मंदिर में तो जाते हैं लेकिन सत्संग नहीं है। आपका सत्संग के ना होने के कारण आपका अपने भगवान में विश्वास नहीं है। और विश्वासो फलम दायकम, जब तक किसी आदमी को विश्वास नहीं होता है तब तक कुछ प्राप्त भी नहीं होता है, ये निश्चित है। तो आप जब तक विश्वास नहीं करेंगे, आप मंदिर में जाते हैं लेकिन अपने भगवान पर विश्वास नहीं करते, इसीलिए आप इधर उधर भटक रहे हैं। तो मैं निवेदन करता हूं कि आप अपने भगवान पर विश्वास करें। हमारे 33 करोड़ देवी देवता हैं, जिसको भी भजे राधा राधा नाम जपे। आजकल हमारे वृंदावन में बड़े महान संत हुए हैं और बड़ा राधा नाम का बड़ा स्मरण करते हैं। राधा नाम जपे, आप भगवान श्री राम का नाम जपे, पवन सुत हनुमान का नाम जपे, भगवान शंकर का नाम जपे, माँ जो है का माँ का नाम जपे, माँ दुर्गा जी का नाम जपे। इतने तैतीस करोड़ देवता हैं, गणेश जी का नाम जपे। हमारे हिंदू धर्म में, सनातन धर्म में कोई भगवान की कमी नहीं है, लेकिन आपके विश्वास की कमी है। आपके अंदर भगवान के प्रति विश्वास नहीं है। हाँ, थोड़ा आप पूजा करने लगते हैं, दो चार छः दिन दस दिन पूजा की और भगवान ने आपके अनुकूल कार्य नहीं किया तो आपका मन हट गया, भाई ये तो जो है का भगवान कुछ करते नहीं, मेरे साथ तो सब उल्टा। अरे भाई एक बात बताइए कि आप अगर कहीं नौकरी करते हैं तो तीस दिन के बाद तो सैलरी मिलती है, तनख्वाह मिलती है, या आप पहले दिन गए पहले दिन जो है का आपको तनख्वाह मिल जाएगी, तीस दिन के बाद ही तो मिलती है। अरे भगवान में आप रुचि तो लगाइए, मन तो लगाइए। अगर आपको भगवान पूजा करने के बाद, भगवान की पूजा करने के बाद भी अगर आपको कष्ट हो रहा है तो इसका मतलब आपके भगवान दुर्गणों दुर्गणों को निकाल रहा है, आपके जो जो पाप हैं उनको धो रहा है। भगवान भी एक गुरु है, गुरु ऐसे होता है जैसे कहते हैं गुरु शिष्य कुमार हैं, गड़गड़ काटे खोट, अंदर हाथ साधे बाहर मारे चोट। जो गुरु है वही भगवान है, भगवान है वही गुरु है। देखो भगवान जो गुरु असली जो गुरु है हमारे, वो इस जगत के जो गुरु हैं वो कृष्णम वंदे जगत गुरु। हमारे इस संसार का गुरु भगवान कृष्ण को बताया है वेद व्यास जी ने, कृष्णम वंदे जगत गुरु। अगर इस संसार का कोई गुरु है तो वो भगवान कृष्ण है। तो आपके अंदर विश्वास की कमी है, भगवान की पूजा करें, फल जरूर मिलेगा। हमारे पास और भगवान की कोई कमी भी नहीं है। आप जो दूसरे धर्मों की तरफ भटक रहे हैं कि भाई क्रिसमस डे मनाएं, ईसा मसीह का जन्मदिन मनाएं, हैं क्यों मनाएं? हमारे सनातन धर्म में, हिंदू धर्म में क्या देवी देवताओं की कमी है? और तो और बृहस्पतिवार को चादर चढ़ाने जाएंगे, अरे हमारे पास कोई भगवान की कमी है? कितने देवी देवता, फिर भी आप इधर उधर भाग रहे हैं। ये बड़ा दुर्भाग्य का विषय है। आप भटके नहीं, आप विश्वास कर भगवान को माने। भगवान तो कहते हैं अपनी प्रतिज्ञा में, तू एक कदम चलेगा तो मैं जो है का दस कदम चलूंगा, हजार कदम चलूंगा, एक बार तू मेरी तरफ आकर के तो देख। लेकिन आप लोगों की विश्वास नहीं है, आस्था ही नहीं है। आस्था है लेकिन भटक जाते हैं, क्योंकि जो रास्ता दिखाने वाला आदमी है वो ठीक नहीं है, आपका सत्संग नहीं है।
और सत्संग आप कभी गए नहीं, आप समय निकालें, सत्संग ज़रूर करें। सत्संग का मतलब सत्संग, अच्छे लोगों का संगत संगत करें तो आपके अंदर गुण उत्पन्न होंगे। और आपके अंदर जब गुण उत्पन्न होंगे तो आप अपने अपने बच्चों को भी बताएँगे कि देखिए हमारे पास इतने भगवान हैं, तैंतीस करोड़ देवी देवता हैं, हमारे पास कोई भगवान की कमी नहीं है, हमें क्रिसमस डे बिल्कुल भी नहीं मनाना चाहिए। और रही बात क्रिसमस डे क्यों मनाएँ भाई, हम उस दिन हमारे संतों ने मैं जो अगर डिसीजन लिया है कि हम उस दिन जो है तुलसी पूजा करेंगे, तो तुलसी पूजन करिए। बिना तुलसी दल के भगवान का कोई भोग लगता है नहीं, केवल भगवान शंकर पर तुलसी नहीं चढ़ती है। और तुलसी कितनी महत्वपूर्ण है आपको मैं बता देता हूँ। युद्ध में जलंधर जो है, जलंधर है वो हार नहीं रहा था, तो भगवान विष्णु ने जलंधर का रूप बनाया, क्योंकि जब तक जो है तुलसी जो है आ, उसका सतीत्व खत्म नहीं होता तो जलंधर नहीं मारा जाता। तो भगवान विष्णु ने जलंधर का रूप बनाया और उसका सतीत्व को खत्म किया तो जो है का जलंधर मरा। तो उस दिन से जो है का जो तुलसी है वो तुलसी का पौधा बन गया। और जो भगवान विष्णु उन्होंने भी श्राप दिया कि जा तू जो है का काला पत्थर बन जा भगवान विष्णु। तो उस जो शालिग्राम है वो भगवान विष्णु का रूप है। तो कोई तुलसी ऐसे वैसे नहीं हो, भगवान कृष्ण को तो बहुत ही प्रिय है तुलसी। जो आज हम वृंद, जो तुलसी है वृंदा है, तुलसी जो वृंदावन, वृंदा का, वृंदा जो है वो, वृंदा जो नाम है वो तुलसी है। वृंदावन पहले ये जो है कि बहुत ज़्यादा आबादी नहीं थी वृंदावन में। वृंदावन, वृंदा मतलब तुलसी का वन, वृंदावन का अर्थ होता है कि तुलसी का वन। अब तो बहुत बड़ी इमारतें सब कुछ बन गया, लेकिन ऐसा नहीं है, ये वृंदावन था। वृंदावन का मतलब है कि तुलसी का वन था। तो हमारे यहाँ जो है का 25 दिसंबर से लेके 1 जनवरी तक तुलसी पूजन किया जाता है। तो आप अपने बच्चों को जो है का अपने अनुयायियों को, सनातन धर्मियों को, हिंदू धर्म को मानने वालों को अपने तुलसी की पूजा की तरफ मोड़ कर लाएं कि भाई हमारा क्रिसमस डे मनाना ठीक नहीं है। अगर कोई धर्म की पालना कर रहा है तो करने दें, आप विरोध भी ना करें कि भाई आप क्यों मना रहे हो, ये ऐसे इसकी तो जो है तैंतीस साल में मृत्यु हो गई, फांसी लगा दी गई है। हम क्यों किसी का खंडन करें? अरे कोई कर रहा है तो करने दो। अगर हमारा धर्म अच्छा लगेगा तो वो हमारे धर्म की तरफ अपने आप मुड़ जाएगा। आप क्यों उसको बेबस करो कि भाई हमारी तरफ।
जब आपका, आप जब दृढ़ संकल्पित होंगे, आपकी प्रतिज्ञा, आपकी, आपका आचरण ठीक होगा तो लोग अपने आप मुड़ के आएँगे। हर व्यक्ति चाहता है कि भाई इसके, इसका आचार विचार बहुत है, मैं ऐसा बनूं। जब आपके आचार विचार अच्छे बनेंगे तो जो ईसाई धर्म को मानने वाले हैं वो आपकी तरफ अपने आप मुड़ जाएँगे। आपको कुछ कहने की आवश्यकता ही नहीं। आप अपने धर्म को खुद तो मानिए, पहले आप मान नहीं रहे और उन सबको मिलाने की कोशिश कर रहे हैं। आज देख रहे हैं कि आज सन, सनातन धर्म की जो है का पूरे विश्व में गूंज गूंज रही है, हैं, चारों तरफ जय श्री राम जय श्री राम हो रहा है, हैं। तो ऐसा मेरा आपसे निवेदन है हाथ जोड़ करके, अगर आपने वीडियो मेरी पूरी देखी है तो मैं आप सभी से निवेदन कर रहा हूं कि आप 25 दिसंबर को तुलसी पूजन करें, ना कि क्रिसमस डे। अपने बच्चों को भी समझाएं और अपने जो भी रिश्तेदार हैं उनको भी समझाएं और मेरी वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। इस वीडियो को बनाने का मतलब यही है कि आप रास्ता नहीं भटकें, आप समझदार बने, अपने जो है का प्रतिज्ञा को दृढ़ संकल्पित करें कि भगवान की, भगवान जो है का हमारी सभी इच्छाओं को पूरा करेंगे और ज़रूर करेंगे। लेकिन आपकी प्रतिज्ञा, आपका संकल्प दृढ़ संकल्प होना चाहिए। राधे राधे, जय श्री राधे।